संप्रदाई के बारे में प्रश्ण किया है, हमारे देश में संप्रदाईों का बड़ा बोल बाला है, हर आदमी दूसरे से पूछता है आप किस संप्रदाई के हैं, चार संप्रदाई चल रही हैं हमारे भारत में, एक संप्रदाई ब्रह्मा से मानते हैं, उसके आदी, दूसरे शंकर से मानते हैं, आदी, तीसरे लक्षमी से मानते हैं, आदी, चोथे सनकादिक परमहंसों से मानते हैं आदि ये चार संप्रदाय चल नहीं है और भी है और रोज बनती जा रही है विचारा एक भगवान उसको पाने के लिए ये लड़ाई है अगर किसी महापुरुष से कोई संप्रदाय मानी जाए तो लाखों महापुरुष हो चुके फिर लाखों संप्रदाय होंगी जैसे रामानुज संप्रदाय है आजकल शंकराचार्ज की संप्रदाय है आजकल तो सबसे पहले शंकराचार्ज को लो ये सबसे पुराने हैं यानि धाई हजार बर्ष पहले हुए है शंकराचार्ज उसके बाद फिर सब होए है रामानुज आचार्ज, मात्भारचार्ज, निम्बारकाचार्ज तो शंकराचार्ज से संप्रदाय मानने वाले जरा जवाब दे कि शंकराचार्ज के गुरू कौन थे गोबिन्दाचार्ज उनसे क्यों नहीं कहते कि हम गोबिन्दाचार्ज संप्रदाय के हैं गोबिन्दाचार्ज के गुरू गौड़पादाचार्ज तो ये क्यों नहीं कहते गौड़ पादाचार्दी के संप्रदाय के हम हैं और अगर शंकराचार्ज के संप्रदाय के कहते हैं तो शंकराचार्ज के चेले कहेंगे हमारी संप्रदाय भी बोलो फिर तो सभी महात्माओं की संप्रदाय हो जाएगी तुलसिदास की संप्रदाय, सूरुदास की संप्रदाय, मीरा का संप्रदाय सब की संप्रदाय हो जाएगी यह नासमजी की बाते हैं अगर आप लोगों से कोई संप्रदाय के बारे में पूछ है तो सीधा सीधा जवाब देना कि ये बताईए कि जीव के सिवा कौन बचा एक तो जीव है यहनी हम सब नाया धीन नंबर दो भगवान है नंबर तीन माया है चौथा तो कोई तत्व है नहीं कहीं लिखा है चौथा तत्व तो हमारे सिवा दो बचे एक भगवान एक माया तो हम सब जीव इनहीं दोनों में किसी के फालोवर होंगे या तो हम भगवान की पाल्टी के होंगे या तो माया की पाल्टी के होंगे तिसरी कोई चीज है यहीं जिसकी पाल्टी बने तिसरे तो हम ही लोग है बनने वाले तो जो भगवान को अपना इष्ट मानते हैं भगवान में आनंद मानते हैं और भगवान की भक्ती करते हैं वो भागवत संप्रदाय के होंगे और जो संसार में सुख मानते हैं और संसार को ही अपना सर बस्त मानते हैं वो माया संप्रदाय के होंगे बस चुट्टी अब अगर भगवान में भी आप यह कहें कि कौन से भगवान के हैं तो अनंत भगवान हो चुके हैं अनंत अवतार अवतारा है संखेया भागवत कह रही है भगवान के अनंत अवतार हो चुके हैं तो ये एक एक अवतार के संप्रदाय बन जाएगी है तो सब भगवान नहीं वो तो इसलिए बस दो संप्रदाय है एक भगवान की, एक माया की बाजश्रवा नाम के मुनी हुए थे गौतम कुल में ये बेद की बात बता रहा हूँ अनादि बेद की बाजश्रवा के पुत्र का नाम था अरुन अरुन के पुत्र का नाम था उद्दालक उद्दालक के पुत्र का नाम था नचिकेता तो बेद में नचिकेता और जमराज का संबाज लिखा है तो उसमें पहले तो यमराज ने बड़ी मीठी मीठी बातें बताई नचिकेता को लालच दिया स्वर्गे नभायम किंचनास्ति स्वर्ग में कोई भाय नहीं है जमराज ने कहा बड़ा सुख है नचिकेता ने कहा मुझे मालूम है क्या है स्वर्ग में मुझे स्वर्ग नहीं चाहिए जब देख लिया जमराज ने कि नचिकेता बड़ा बिरक्त और ग्यानी है यह हमारे चक्कर में नहीं आएगा तो उन्होंने कहा अच्छा बिटा सुन अन्या च्छ्रेयो नदूताईव प्रेयस्तयो श्रेया आददानस साधु भवति देखिए कितना बड़िया नरूपण है बेद में बेटा देखो दो तत्व है जीव के अतरिक्त एक भगवान एक माया तो इन दोनों को जो रास्ता जाता है तो एक रास्ते का नाम श्रेय एक रास्ते का नाम प्रेय तो जो श्रेय के मार्ग से जाता है वो अनन्द पा लेता है दुख समात हो जाता है उसका और जो प्रेय के मार्ग से जाता है वो दुख ही दुख पाता है अनन्द काल तक 84 लाक में गूमता है यह बेदमंत्रकार्ट तो बस दो संप्रदाए हुई या तो श्रे को कोई चले या प्रे की ओर चले या तो भगवान की ओर चले या तो संसार में सुकुन मान ले उधर भागे तीसरा कोई एरिया नहीं है जहां कोई भागेगा तो इस प्रकार बस दो संप्रदाए है एक भगवान के मानने वाले और एक माया में सुक मानने वाले अब माया में तीन गुण है सत्त गुण, रजोगुण, तमोगुण तो सत्त गुण का जो लक्ष है स्वर्ग है रजोगुण का मृत्त लोग है तमोगुण का नरक है इसमें भी अपना अपना लक्ष है कोई स्वर्ग जाने का प्रेत्न साधना करता है कोई मृत्त लोग के लिए करता है कोई नरक के लिए करता है अरे कहता नहीं है कि हम नरक के लिए कर रहे हैं लेकिन चोरी, डकैती, मरडर, शराब, कबाब में जो लगा है वो नरक जाई गई वो भले ही मुझे मुझे नरक नहीं चाहिए अरे नहीं चाहिए तो ये सब क्यों करते हो चाहिए चाहिए ये मतलब नहीं है हम नहीं चाहते हमारे शरीर में कहीं दर्द हो लेकिन हम कुलाडी से मारेंगे पैर में अरे तो दर्द हो गाई फिर तो तुम जो कुछ कर नहीं हो उसका फल तो होग ना पड़ेगा तो इसलिए बस दोई संप्रदाय है और बाकी सब जगड़ा तो हम लोगों का बनाया हुआ है ये भगवान तो संप्रदायों से परे है वो मत मतांतर से वो बुद्धी से तर्क से इन सब के चक्कर में नहीं रहता वो तो भोले बालक के वो भोले पन वाले सरल सुभाव वालों से प्यार करता है वो इन लोगों से नहीं करता है संप्रदाय बादों से इसलिए अगर कोई कहे तो कभी लड़ना जगणना नहीं बड़े प्यार से कह देना कि देखो भईया मैं तो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ ये सुना है कि एक भगवान है एक माया है तो जो भगवान का भक्त है वो भगवान का संप्रदाय वाला है जो माया का भक्त है वो माया की संप्रदाय वाला है तो मैं भगवान का भक्त बनना चाहता हूँ तो मैं उजी संप्रदाय का हूँ चुट्टी रड़ बनना चाहता हूँ